अगर आप इस देश के एग्रीकल्चरल एंटरप्रेन्योर हैं तो आप Farmer Producer Company बना के अपनी सारी एक्टिविटीज़ को स्ट्रक्चर्ड फॉर्मेट में चैनलाइज कर सकते हैं। सबसे पहले ये समझते हैं Farmer Producer Company होता क्या है। Farmer Producer Company उन इंस्टीट्यूशंस या इंडिविजुअल्स के थ्रू बनाई जाती है जो कि एग्रीकल्चरल एक्टिविटीज़ में इन्वॉल्व होते हैं। ये एक लीगल कॉर्पोरेट स्ट्रक्चर है जिस पर ओल्ड कंपनीज एक्ट 1956 के ही प्रोविजंस एप्लीकेबल रहेंगे। Farmer Producer Company एक हाइब्रिड मॉडल है कोऑपरेटिव सोसाइटी और प्राइवेट लिमिटेड कंपनीज का। इसमें आप कोऑपरेटिव सोसाइटीज की तरह डिपॉजिट एक्सेप्ट कर सकते हैं, मनी लेंडिंग कर सकते हैं मेंबर्स को, and at the same time इसमें कंपनी लॉज के रेगुलेशंस भी एप्लीकेबल हैं। Farmer Producer Company बनाने के लिए 10 या उससे ज़्यादा इंडिविजुअल्स होने चाहिए, 2 या उससे ज़्यादा इंस्टीट्यूशंस होने चाहिए, या इनके कॉम्बिनेशन से भी Farmer Producer Company बनाई जा सकती है। इसके लिए minimum paid up share capital ₹1 lakh is required. Farmer producer company के थ्रू आप कौन कौन से फंक्शंस परफॉर्म कर सकते हैं? नंबर 1, आप इनपुट्स, सीड्स, इक्विपमेंट्स, मशीन्स ये सब लोकल मार्केट या ग्लोबल मार्केट से बहुत ही कॉम्पिटिटिव रेट्स पर बाय कर सकते हैं। अगर मेंबर्स को एग्रीकल्चरल एक्टिविटी से रिलेटेड किसी फाइनेंशियल असिस्टेंस की रिक्वायरमेंट है तो Farmer Producer Company अपने मेंबर्स को मनी लेंडिंग भी कर सकती है। फार्मर्स जो भी प्रोडक्ट्स प्रिपेयर करेंगे उसकी ब्रांडिंग करना, पैकेजिंग करना, ये सारे काम हम Farmer Producer Company के थ्रू कर सकते हैं। एट the same time अपने मेंबर्स को नॉलेज अपडेट करना, उन्हें ट्रेनिंग देना, टेक्नोलॉजी की इंफॉर्मेशन देना, मार्केट के अपडेट्स देना, ये सारे काम आप Farmer Producer Company के थ्रू इजीली परफॉर्म कर सकते हैं। Farmer Producer Company बनाने के लिए आपको कुछ डॉक्यूमेंट्स की रिक्वायरमेंट रहेगी, जिसमें से पहला डॉक्यूमेंट आएगा KYC of the directors and the shareholders. This will include PAN card, Aadhaar card, address proof, photograph, आपके लेटेस्ट बैंक स्टेटमेंट और आपको अपने स्पेसिमेन सिग्नेचर्स एक ब्लैंक पेपर में भी प्रोवाइड करने होंगे। सेकंड नंबर, आपको DSC promoters के देने होंगे। Third, proof of the registered address of the company, जिसमें आएगा आपका यूटिलिटी बिल। अगर प्रॉपर्टी कंपनी के थ्रू ओन्ड है तो प्रॉपर्टी डीड देना होगा, और अगर रेंटेड प्रीमिसेस है तो रेंट अग्रीमेंट और NOC from the owner आपको देना होगा। Farmer Producer Company बनाने के लिए आपको कुछ स्टेप्स फॉलो करने होंगे। Number 1, DSC of the promoters. Digital signature certificate बाकी के सारे डॉक्यूमेंट्स को साइन ऑफ करने के लिए यूज किया जाएगा। नंबर सेकंड, आपको डायरेक्टर्स आइडेंटिफिकेशन नंबर लेना होगा। जब ये दोनों चीजें आ जाएंगी तो आपको कंपनी के नेम अप्रूवल के लिए अप्लाई करना होगा। याद रहे, Farmer Producer Company के नेम में लास्ट में प्रोड्यूसर लिमिटेड कंपनी आना जरूरी है। इसके बाद आप memorandum of association and article of association write up करेंगे एंड जब ये सारे डॉक्यूमेंट्स आपके प्रिपेयर हो जाएंगे तो आपको एप्लीकेशन देना होगा in the specified format SPICE plus MCA portal पर।
Farmer producer company बनाने के कुछ फायदे हैं। नंबर 1, अगर आप Farmer Producer Company बनाते हैं तो आपको डिपॉजिट एक्सेप्ट करना अलाउड होता है, जो कि प्राइवेट लिमिटेड कंपनी के लिए रेस्ट्रिक्टेड है। Number 2, farmer producer company अपने मेंबर्स को लोन भी एक्सटेंड कर सकती है। नंबर 3, एग्रीकल्चरल एक्टिविटीज से जो भी profit farmer producer company gain करेगी वो इनकम टैक्स में एग्जेम्प्ट रहेगा। नंबर 4, इसमें सारे मेंबर्स के इक्वल वोटिंग राइट्स रहते हैं। तो अगर आपके पास एक शेयर है, दो शेयर है या एक्स नंबर ऑफ शेयर्स है, इस पर आपके वोटिंग राइट्स इफेक्ट नहीं होंगे। नंबर 5, आपको इकोनॉमिक ऑफ स्केल का बेनिफिट मिलता है। आप जो भी इक्विपमेंट्स बाय करेंगे, इनपुट्स बाय करेंगे, वो बहुत ही कॉम्पिटिटिव रेट्स में बाय कर सकते हैं और उसे कलेक्टिवली यूज कर सकते हैं। नंबर 6, गवर्नमेंट भी time to time different different schemes लेकर आ रही है ताकि Farmer Producer Company को प्रमोट किया जा सके। नाबार्ड ने भी अपनी लोन स्कीम्स एक्सटेंड की हुई है to promote farmer producer company. अधिक जानकारी के लिए आप हमारी वेबसाइट पर लॉगिन कर सकते हैं www.iid.org.in।